दुनिया भर के देश बड़े और ताकतवर हथियार बनाना छोड़कर एक वायरस की वैक्सीन की खोज कर रहे हैं। दुनिया के 180 देशों में फैल चुके कोरोना की दवाई बनाने में अब तक किसी को सफलता नहीं मिली। ये अभी तक लाखों लोगों की जान भी ले चुका है। अब इस संकट का हल करने के लिए अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी आगे आई है। एजेंसी ने कैलिफोर्निया में एक टास्क फोर्स से जुड़कर चिकित्सकीय उपकरणों में मदद करने का फैसला किया है, जिसमें संक्रमित मरीजों को सहायता मिल सके। इस बीमारी से दुनिया में जहां 23 लाख से ज़्यादा, तो वहीं अमेरिका में 7 लाख से ज़्यादा लोग संक्रमित हो चुके हैं। कोरोना के तेजी से फैल रहे संक्रमण के कारण अमेरिका जैसे देशों में वेंटिलेटर्स जैसे चिकित्सकीय उपकरणों की कमी हो रही है। शुक्रवार को नासा ने कहा कि आर्मस्ट्रॉन्ग फ्लाइट रिसर्च सेंटर ने Antelope Valley Hospital, Virgin Galactic spaceship company और एंटीलोप वैली कॉलेज के साथ मिलकर भविष्य में होने वाले चिकित्सकीय उपकरणों की कमी से निपटने की तैयारी करेगी। नासा इस प्रयास में ऑक्सीजन मास्क भी बनाएगी, जो अस्पतालों में डॉक्टरों के लिए उपयोगी होगा। नासा के मुताबिक वो अगले हफ्ते तक कैलिफोर्निया के मोजेव में टीएससी की फैथ फैसिलिटी में 500 ऐसे उपकरण बनाएगा। ये ऑक्सीजन टोपा या चोंगा नासा इंजीनियर ने विकसित किया है। ये उन कोविड 19 मरीजों के काम आएगा जिनमें बीमारी के मामूली लक्षण पाए जाएंगे। इसमें मरीज को वेंटिलेटर्स की जरूरत कम होगी, तब ये ज़्यादा काम आएगा। ये मरीज के फेफड़ों को सांस लेने में परेशानी हो रही होगी, यानी मरीज के फेफड़ों तक ऑक्सीजन पहुंचाने में परेशानी हो रही हो, तब ये काम आएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.